हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Himansu Patel gardening. दोस्तों आप सभी को स्वागत है मेरा टेरेस गार्डन पर। तो दोस्तों आप लोग देख रहे होंगे अभी सिर्फ जो purtulaca का flowers है मेरे गार्डन में है। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि purtulaca का जो seeds कैसे कलेक्ट करना है। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो में बने रहे लास्ट तक, और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाला मैं जितना वीडियो डालूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले और आप हमारे वीडियो को देख सके। दोस्तों इंडिया में इसको लोग अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से जानते हैं, जैसे कि moss rose, table rose, nine o'clock, purtulaca और ऑफिस टाइम। दोस्तों हमारे यहाँ इसको लोग purtulaca और टेबल रोज से जानते हैं। तो दोस्तों आप इसको कौन सा नाम से जानते हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। ये बहुत सारे वैरायटी और बहुत रंग बिरंगी फूल देने वाला एक परमानेंट प्लांट है। आप इसको कभी भी ग्रो कर सकते हैं। ये ग्रो करना बहुत ही इजी है दोस्तों। आप इसका जो ब्रांच है उसको तोड़कर लगा दोगे तो ये ग्रो हो जाता है और जल्दी आपको फूल देना स्टार्ट करता है। ये इजी टू ग्रो प्लांट है दोस्तों और लो मेंटेनेंस प्लांट है। आपको इसको ज़्यादा देखभाल करना नहीं पड़ेगा और बहुत ही खूबसूरत रंग बिरंगी फूल आपको देता रहेगा। तो दोस्तों आप ये देख रहे होंगे मेरे गार्डन में बहुत सारे जो वैरायटी का मैंने purtulaca और purslane का flowers लगाया है। देखिए दोस्तों बहुत ही खूबसूरत लग रहा है जो वाइट का flowers है। देखिए इस तरीके से दोस्तों सिंगल पेटल वाला और डबल पेटल वाला रहता है। तो दोस्तों सिंगल पेटल में बहुत सारे कलरफुल फ्लावर खिलता रहता है और बहुत सुंदर लगता है। तो दोस्तों ये purslane का वैरायटी है। देखिए purslane का भी बहुत सारे वैरायटी होता है, वाइट, येलो और जो रेड कलर में आता है। ये भी बहुत खूबसूरत फूल खिलता रहता है दोस्तों और जो गार्डन का शोभा को बढ़ाता है। दोस्तों देखिए बहुत सारे रंग बिरंगी का फ्लावर इसका है। तो दोस्तों देखिए मैंने बहुत सारे पॉट में, पॉली बैग में और जो बाल्टी में भी उसको लगाया है। तो दोस्तों देखिए येलो कलर भी बहुत सुंदर लगता है दोस्तों देखने में। तो दोस्तों ये बहुत ही खूबसूरत फ्लावर प्लांट है। तो दोस्तों इसका भी seeds आप कलेक्ट करके रख सकते हो और नेक्स्ट सीजन में आप इसको अच्छे तरीके से आपका गार्डन में ग्रो कर सकते हो। तो दोस्तों मैं बता दूं आपको, इसको आपको गार्डन में एक बार लगाना है दोस्तों, आपको ये seeds रखना नहीं पड़ेगा। बहुत ज़्यादा जो seeds गिर जाता है सीज़न चला जाने के बाद और दोस्तों अपने आप पौधा बन के रेडी हो जाता है। तो दोस्तों मेरा भी गार्डन में बहुत ज़्यादा पौधा ऐसे बना था, तो दोस्तों मैं इसको लगाया है। और देखिए दोस्तों आज मेरा गार्डन में कितना खूबसूरत रंग बिरंगी फूल खिल रहा है। दोस्तों जितना सारे भी आप मेरे गार्डन का जो purtulaca और purslane देख रहे हो दोस्तों, ये अपने आप seeds गिर के पौधा बन गया था। तो दोस्तों मैं इसको लगाया है मेरे गार्डन में, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है।
और दोस्तों जो सिंगल पेटल वाला purtulaca का प्लांट मेरे पास बहुत ज़्यादा था तो दोस्तों देखिए मैंने छोटा छोटा गमला में लगाया था। और दोस्तों मेरे वीडियो में आप देखा होगा कितना सारा ये जो फूल दिया है मुझे। तो दोस्तों इसका मैंने कुछ सीड्स कलेक्ट किया हूँ, तो दोस्तों आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों आप किस तरीके से इसका सीड्स को कलेक्ट करके नेक्स्ट सीजन में आप आपके गार्डन में ग्रो कर सकते हो। तो दोस्तों देख रहे होंगे कि इसका जो फ्लावर जो देखिए जो सूख गया है, तो दोस्तों उसी का जो टॉप पोर्शन में दोस्तों इसका जो सीड्स भर भर के रहता है। तो दोस्तों इसको आपको कलेक्ट कर लेना है। देखिए हाथ में ऐसे थोड़ा कर लोगे तो बहुत ज़्यादा सीड्स निकल जाता है। तो दोस्तों इसको आप रख सकते हो। दोस्तों ये बहुत ही छोटा है रहता है दोस्तों, ये अपने आप गिर के भी पौधा बन जाता है। दोस्तों इसको आप रख सकते हो। देखिए हाथ में ऐसे ऐसे कर रहा हूँ तो देखिए बहुत ज़्यादा छोटा इसका जो सीड निकल रहा है। तो दोस्तों इसको आप रख सकते हो नेक्स्ट सीजन के लिए और आप इसको अच्छे तरीके से जब Summer आएगा दोस्तों आपके गार्डन में ग्रो कर सकते हो और अच्छे तरीके से इसका जो फूल ले सकते हो दोस्तों। तो देखिए दोस्तों मैंने इस तरीके से कुछ इसका जो सीड कलेक्ट किया है। तो दोस्तों इसको मैं नेक्स्ट सीज़न के लिए अच्छे तरीके से दोस्तों रखूँगा और दोस्तों नेक्स्ट सीज़न में इसको अच्छे तरीके से ग्रो करूँगा। तो दोस्तों आपके पास भी ये purtulaca और purslane का प्लांट है तो आप भी इसका सीड कलेक्ट कर सकते हो दोस्तों और नेक्स्ट सीजन में ग्रो कर सकते हो। और दोस्तों देखिए हमारे गार्डन का कुछ नज़ारा है, purtulaca और purslane का कुछ प्लांट्स हमने लगाया है। तो दोस्तों अभी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रहा है। तो दोस्तों आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिए और इस तरीके से नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल में आप बने रहिए।